Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर पनीर। तो मटर पनीर के लिए मैंने लिए हैं तेज पत्ता, थोड़ी सी काली मिर्च, लौंग, प्याज, टमाटर, मटर और पनीर। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई में गरम कर लिया है तेल। अब तेल को हम अच्छे से गरम होने देंगे और इसके अंदर हम डालेंगे अपने खड़े मसाले, जैसे कि बड़ी इलायची, तेज़ पत्ता, लौंग, काली मिर्च और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ग्राइंड की हुई प्याज। अब हम उस प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे, अच्छे से भूनेंगे जब तक कि वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती है। अब देखिए हम इसको अच्छे से फ्राई कर रहे हैं जब तक ये इस, इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है। इसको अच्छे से तब तक हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करते रहना है। अब आप देख सकते हैं कि प्याज थोड़ी सी फ्राई हो गई हैं। तो अब मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अब इसको भी हम साथ में अच्छे से मिला लेंगे जब तक कि लहसुन और अदरक का कच्चापन नहीं निकल जाता। तो ये अच्छे से हमने फ्राई कर लिया है। अब आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज होने लग गया है और हमारी जो प्याज हैं वो फ्राई होने लगी हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे मसाले, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। इसको अच्छे से भून लिया है हमने।
अब आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छे से भुन चुका है और उसने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे ग्राइंड किए हुए टमाटर। अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि भूनते भूनते इसका कलर भी चेंज होने लगा है। इसको अच्छे से फ्राई करते रहेंगे। अब इसके बाद हम इसके मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मटर और मटर को अच्छे से थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। अब मटर भी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं तो इसमें अब मैंने इसमें पनीर डाल दिया है। उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने इसमें डाला है गरम मसाला और हमारा मटर पनीर बन के रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe to my YouTube channel.